बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Zoobi's vlogs 2.0। और आज के इस vlog में मैं आपके साथ बहुत ज़बरदस्त किस्म की इंस्टेंट फेयरनेस क्रीम शेयर करने वाली हूँ, जो इसके अंदर बिल्कुल भी कोई केमिकल्स नहीं है, प्योरली ऑर्गेनिक है, नेचुरल है और आपको इंस्टेंट ग्लोइंग स्किन और इंस्टेंट फेयरनेस देगी। तो इसके लिए जी यहाँ पर हम ले रहे हैं सबसे पहले वन टेबल स्पून ओट्स। ओट्स मतलब कि जो, और ये जो जो हैं ये आपको आपकी स्किन को इतना फेयर कर देते हैं सिर्फ एक इस्तेमाल से कि आप यकीन करें आपको किसी फेयरनेस क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आपने इनको भिगो कर रख देना है तकरीबन पंद्रह मिनट के लिए और आफ्टर फिफ्टीन मिनट्स आपने इनको ग्राइंड करना है। पानी के समेत इसको आप ग्राइंड करेंगे और आप इस तरीके से ओट मिल्क आपके पास आ जाएगा, मतलब जौ का वो दूध बन जाएगा। सेम इसी तरह फिर आपने क्या करना है कि इसमें से जो आपका जो आप इसमें से मिल्क जो है वो एक्सट्रैक्ट करेंगे, स्ट्रेन कर लेंगे और बाकी के जो आप वैसे के वैसे ही रहने देंगे। अगर आप चाहें तो आप उसको अपने फेस के ऊपर लगा सकते हैं, एज अ मास्क यूज़ कर सकते हैं और उसके अंदर थोड़ा सा शहद डाल के, नहीं तो आप उसको वैसे ही रखा रहने दें। आप उसको आ, सुखा सकते हैं या जानवरों वगैरह को, परिंदों वगैरह को डाल दीजिए। ओके जी, नेक्स्ट अब आपने क्या करना है, आपने इसको इस तरह से स्ट्रेन कर लेना है और स्ट्रेन करने के बाद इसके दो पार्ट्स हम कर लेंगे। एक पार्ट जो होगा वो होगा जिसको हमने पीना है, तो यहाँ पर हम इसको पियेंगे भी, मतलब कि इसके अंदर हल्का सा शहद ऐड करेंगे और शहद ऐड करने के बाद हम इसको पी लेंगे, जो कि आपके एजिंग साइंस जो हैं वो उसको रिड्यूस करेगा। तो नंबर एक जो होगा वो हम उसको पियेंगे और नंबर जो टू होगा उसकी हम बनाएंगे क्रीम। तो ये क्रीम बनेगी इंस्टेंट फेयरनेस। और आप यहाँ पर अब ग्रेट कर लेंगे एक आलू, एक अदद आलू आप लेंगे, उसको हल्का सा आपने ग्रेट करना है और ग्रेट करने के बाद फिर आपने ये जो आलू है इसको आपने जो आपने एक पोर्शन अलहदा किया था उसके अंदर आपने इसको ऐड कर देना है। आलू यहाँ पर आपकी स्किन के ऊपर जो डेड स्किन सेल्स होते हैं उसको ख़त्म करता है और आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा एक्टिव और हेल्दी हेल्दी सा आपके स्किन पे ग्लो आ जाता है। और साथ ही साथ आलू आपकी स्किन के ऊपर पिंपल्स को आने से रोकता है, एक्नी को आने से रोकता है, छाइयों के लिए बहुत ज़बरदस्त है। अगर किसी के फेस पे छाइयाँ पड़ रही हैं तो वो आलू का इस तरह से पेस्ट बना के ये वाली क्रीम ज़रूर लगाएं, इंशाअल्लाह ताला छाइयाँ बिल्कुल सही हो जाएंगी। ओके जी, अब आपने इसको लो फ्लेम पे पकाना है। इसको आपने तकरीबन तकरीबन दो मिनट आप इसको पकाएंगे तो इसकी पेस्ट सी आपके सामने आ जाएगी, एक पेस्ट बन जाएगा। और पेस्ट बनाने के बाद आपने इसको फिर से एक बार स्ट्रेन करना है। यहाँ पर इसके ऊपर आप लेंगे एक सूती कपड़ा ऐड कर डाल देंगे, उसके नीचे आपकी होगी छलनी, कोई भी आप छलनी यूज़ कर लीजिए या छलनी आपके पास नहीं है, यूज़ नहीं करना चाहते तो आप सिर्फ कपड़े की मदद से भी आप इसको स्ट्रेन कीजिए और स्ट्रेन करने के बाद it's okay, मतलब ये आपके पास पेस्ट बन के रेडी हो जाएगा।
थोड़ा सा ज़रा गर्म होगा, लेकिन आपने इसको ठंडा नहीं होने देना, हल्का हल्का सा जैसे ही नीम गर्म होगा साथ ही आप इसको स्ट्रेन कर लेंगे, स्क्वीज़ करेंगे कपड़े को, तो ये आपका जो है अच्छी तरह से आप जिस तरह कपड़े निचोड़ते हैं तो सेम वैसे ही ये सारा पेस्ट बाहर निकल आएगा। अगर आप इसको ठंडा होने देंगे तो ये फिर वो कपड़े के साथ जमेगा, कपड़े से एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाएगा, निकलेगा नहीं। तो यहाँ पर हमारे पास पेस्ट बन गया है जौ का और आलू का। अब आपने क्या करना है, अब आपने इसके अंदर ऐड करना है one tablespoon aloe vera gel. Aloe vera gel moisturisation के लिए, जो जूबा ऑयल जो है, जिसको हम ओबा ऑयल भी कहते हैं, वो आपकी स्किन को एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ प्रोवाइड करता है, ग्लो देता है। और साथ ही साथ इसके अंदर हम ऐड करेंगे सिर्फ टू पिंच ऑफ कॉर्नफ्लावर। जी हाँ, कॉर्न स्टार्च या कॉर्नफ्लावर जो भी आपके पास है, या अरारोट अगर आपके पास है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। ये क्या करेगा, एक तो इसको थिकनेस दे रहा है और दूसरा आपकी स्किन के ऊपर ये करेगा वंडर्स। कॉर्नफ्लावर इंस्टेंट fairness के तौर पर भी बहुत मशहूर है। उसके बाद फिर आपकी स्किन को ये वाइटनिंग इफेक्ट भी देता है। तो आपने इसके अंदर ये कॉर्नफ्लावर ऐड करके अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देना है। इसके अंदर थोड़े से भी लम्प्स नहीं होने चाहिए, बिल्कुल पेस्ट की शक्ल में ये आ जाएगा आपके पास। और नेक्स्ट अब आपने क्या करना है, इसके अंदर हमने ऐड करना है हनी, शहद। शहद अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप ऐड करें, ऑयल स्किन वाले भी कर सकते हैं। अगर आपको शहद ऐड नहीं करना तो आप इसकी जगह पे ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हैं, जी वही जो हाइलुरोनिक एसिड की फैमिली से है। तो यहाँ पर हमने शहद ऐड कर दिया। शहद को ऐड करने के बाद इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, एक पेस्ट की शक्ल में रनिंग कंसिस्टेंसी आ जाएगी। अब यहाँ पर मैं आपको लगा के दिखाऊंगी हाथों पे। हाथ पे आप इसको इस तरह से लगा के सिर्फ और सिर्फ दो से तीन मिनट आपने इसको लगाना है और आफ्टर टू टू थ्री मिनट्स आपकी स्किन इतनी ज़्यादा फेयर, ग्लो और वाइटन अप हो जाएगी कि आप खुद भी शीशे में देख के आपको यकीन नहीं आएगा कि ये वाकई में आप हैं। आपकी डेड स्किन सेल्स आपके बिल्कुल रिमूव हो जाएंगे। पिगमेंटेशन ज़्यादा है तो आप वहाँ पर ज़्यादा मसाज कीजिएगा, तकरीबन पाँच मिनट स्किन को दे दीजिएगा, लेकिन उसके बाद फिर आप इसको वाइप अप कर लेंगे इस तरह से और इसके बाद आपने अपनी स्किन को धो लेना। और यकीन कीजिए इसके इसको लगाने के बाद आपको साबुन से मुंह धोने की भी ज़रूरत नहीं है, जस्ट सादे पानी से आप मुंह धोइए, आपकी सारी स्किन बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। अभी आप देखेंगे कि मेरे इस हाथ में और दूसरे हाथ में कितना फ़र्क है। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, instant fairness, instant whitening effect और इंस्टेंट ग्लो दे दी है इसने मुझे, इस क्रीम ने। जस्ट दो से तीन मिनट आपने लगाना है और उसके बाद अगर आप कहीं भी जाना चाहते हैं तो आप आराम से इजीली आप जा सकते हैं। कोई आपको बड़ी बड़ी क्रीम्स पे इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, घर पे बनाइए, लगाइए, ऑल नेचुरल प्रोडक्ट्स। और इसके साथ ही ये होगा जी हमारा ड्रिंक जिसके अंदर हम शहद ऐड करेंगे और इसको पी लेंगे एंटी एजिंग के लिए। तो ये थी जी आज की वीडियो। मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.